नो डाउट Belly Fat या बॉडी पर कहीं भी एक्स्ट्रा फैट होना एक बड़ी प्रॉब्लम है, लेकिन आज The Body Garage में हम बात करेंगे ऐसी दो चीज़ों की जिसको आप बिना किसी प्रोडक्ट लिए बिना या डाइट पर कोई भी पैसा स्पेंड किए बिना नॉर्मली बस फॉलो करें तो ना ही सिर्फ आयुर्वेदा बट मॉडर्न साइंस भी मानती है कि एक्स्ट्रा फैट बर्न करने के लिए बहुत इफेक्टिव है। हर बार की तरह इस वीडियो को भी सिंपल और प्रैक्टिकल रखेंगे। जब बॉडी के मेनली पेट वाले हिस्से में तेज़ी से फैट जमा होने लगे तो समझना चाहिए कि अंदर विसरल फैट इंक्रीज हो रहा है। विसरल फैट मतलब वो जो आपके पेट के अंदर ऑर्गन्स को ढक लेता है, यानी आपके पेट के साथ-साथ लीवर, किडनी और इंटेस्टाइन पर भी फैट चढ़ने लगता है। एक्स्ट्रा Belly Fat होना ना सिर्फ दिखने में खराब लगता है बल्कि साइंस भी इसे डेंजरस मानती है, इसलिए एक्स्ट्रा फैट को कम करना इम्पॉर्टेंट है। ये बात को समझते हुए बात करते हैं वो दो ऐसी चीज़ों की जिससे एक्स्ट्रा फैट बर्न किया जा सकता है। पहली चीज़ है पानी का सही इंटेक करना। आज साइंस भी ये प्रूव कर चुकी है कि फैट बर्न करने के लिए बॉडी में फ्लूइड की सही मात्रा होना बहुत ज़रूरी है और पानी से बेहतर कोई भी फ्लूइड नहीं। आपको रोज़ सुबह उठते ही ब्रश करने से पहले गुनगुना पानी पीना है, इसमें कुछ नहीं डालना, प्लेन वाटर पीना है, जिससे सुबह-सुबह ही आपका पेट अच्छे से साफ हो जाएगा। सुबह पानी कितना पीना है वो आपकी मर्जी है, बट मिनिमम एक गिलास ज़रूर पिए। फिर मील के टाइम मील लेने से पहले पानी पीना हो तो कम से कम 30 मिनट पहले पीजिए और बाद में पीना हो तो 40 या 50 मिनट के बाद ही पीजिए। और अगर मील के साथ आपको लगे कि ज़रूरत है तो बहुत कम क्वांटिटी में लीजिए। ज़्यादा पानी साथ पीने से डाइजेशन होने में दिक्कत आएगी। दूसरी चीज़ है कहीं भी बाहर से कुछ फ्राइड ना खाना। फ्राइड फूड तो एक दिन भी सुबह शाम अगर खा ले तो पेट हैवी हैवी लगने लगेगा और बाहर का फ्राइड खाना तो बिल्कुल ही गलत। बाहर आपने देखा होगा कि एक तो ऑयल रिफाइंड ऑयल होता है और वही एक तेल को घंटों घंटों तक यूज़ करते हैं, जिससे ऑयल के अंदर ट्रांस फैट बन जाता है और ये आपकी आर्टरीज को ब्लॉक करते हैं, जिससे बॉडी के अंदर फैट जमा होना शुरू हो जाता है। ये अगर छोटी-छोटी सिर्फ दो चीज़ों का भी आप ध्यान रखेंगे तो 15-20 दिन में इजीली आपको फ़र्क दिखना शुरू हो जाएगा। अगर आपको हमारी इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगी हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.